आज हम लोग कैंसर के बारे में बात करेंगे। कैंसर क्या है, क्यों होता है, कैंसर होने पर आपको पता कैसे चलेगा और इसका इलाज कैसे लेते हैं। एक बार अगर आपको कैंसर हो जाता है तो आप क्या करेंगे, आप कहाँ जाएंगे। दोस्तों तो बने रहिए वीडियो के अंत तक, क्योंकि आज हम लोग कैंसर से जुड़ी कई ऐसे जानकारी लेंगे जिसे हर इंसान को जानना चाहिए। तो कैंसर है क्या? दोस्तों हमारे शरीर में सैकड़ों कोशिका यानी सेल होते हैं और सेल म्यूटेट यानी विभाजित होकर नए सेल का जन्म देता है, वहीं पुराने सेल मरने लगते हैं। अगर आपके शरीर में कैंसर होती है जिसके वजह से पुराना सेल मरने की बजाय जीवित रह जाते हैं और नई सेल बेवजह कोशिकाओं को जन्म देते हैं, जिसके वजह से आपके शरीर में ट्यूमर होती है, जिसे हम लोग कैंसर कहते हैं। ज़्यादातर कैंसर ट्यूमर ही होता है, एक्सेप्ट ब्लड कैंसर। हमारे शरीर में अलग-अलग हिस्से पर कैंसर हो सकती है। कैंसर कई तरह का होते हैं, जैसे कि breast cancer, lungs cancer, colon cancer, blood cancer, pancreatic cancer और किडनी कैंसर, स्किन कैंसर। इसके अलावा और भी कई सारे कैंसर होते हैं। कैंसर के पांच स्टेज होते हैं। सबसे पहला जीरो स्टेज। इस स्टेज में आपके शरीर में कैंसर का जाम तो होता है, लेकिन जांच में पता नहीं चलता। और पहला स्टेज में आपके शरीर में छोटे-छोटे ट्यूमर होते हैं और ये ट्यूमर ज़्यादातर स्प्रेड नहीं होता। और दूसरे और तीसरे स्टेज में ट्यूमर बड़ा होने लगता है और दूसरे हिस्से में स्प्रेड होने लगता है। और अंत में चौथा स्टेज बेहद खतरनाक होता है। इस स्टेज में आपका ट्यूमर सारे शरीर में फैल जाता है। इसके कारण अक्सर लोग अपना जान भी गंवा देते हैं। लेकिन आपको पता कैसे चलेगा आप कैंसर से पीड़ित हो? दोस्तों इसका कई लक्षण होता है। सबसे पहला लक्षण, आपका वजन तेज़ी से कम होने लगेगा। और दूसरा लक्षण है दिन भर आपको थकान महसूस होगी। अगर आप छोटी-मोटी काम भी करते हो तो आप थक जाओगे। तीसरा लक्षण है आपके पूरे शरीर में गांठ बन सकती है, यानी गुठली जैसे बनती है। और चौथा लक्षण है आपके शरीर में सूजन यानी दर्द हो सकती है, वो भी बेहद तेज दर्द। और पांचवा लक्षण है आपकी स्किन की कलर लाल, पीला और काला हो सकता है। अब हम लोग बात करेंगे इसकी वजह के बारे में, कैंसर क्यों होता है और किसको होता है। दोस्तों कैंसर के वजह के बारे में आज तक किसी को स्पेसिफिक कारण तो नहीं पता, लेकिन कुछ ऐसे रिस्क फैक्टर है जिससे कैंसर होती है। इनमें सबसे पहली वजह है टोबाको का सेवन। अगर आप स्मोकिंग करते हो तो आपको लंग्स कैंसर हो सकती है, यानी फेफड़ों में कैंसर हो सकती है, आपके गला में और मुंह में कैंसर हो सकती है। दूसरी वजह है जेनेटिक कारण। अगर आपके पुरखों में किसी को कैंसर हुआ था तो आपको होने की संभावना यानी खतरा बहुत ज़्यादा होता है।
इसीलिए एक तय समय सीमा के बाद आप अपने शरीर के स्क्रीनिंग करा ले, यानी जांच करा ले। अगर शुरुआती दौर में पता चल जाता है तो आप इसका आसानी से इलाज ले पाएंगे और अपनी जान को भी बचा पाएंगे। तीसरी वजह है पर्यावरण। आप जिस इलाका में रहते हो, अगर वहाँ का पर्यावरण यानी पॉल्यूशन अगर काफ़ी ज़्यादा होता है तो पर्यावरण में ऐसे कई खतरनाक गैस होते हैं जैसे कि आर्सेनिक, बेंजीन, एस्बेस्टास, तो ये सब खतरनाक केमिकल कैंसर को जन्म देता है। चौथी वजह है फूड्स। आजकल हम लोग जो फल साग सब्जी खाते हैं वो ज़्यादातर उगाते हैं पेस्टिसाइड और ख़तरनाक केमिकल देकर, तो इन सब खतरनाक केमिकल में भी कैंसर का जाम होता है। और हम लोग फास्ट फूड, जंक फूड ये सब अगर फ्रिज में रखने के बाद बार बार गर्म करके खाते हैं तो इसमें कार्सिनोजेनिक नाम का एक खतरनाक केमिकल आता है और ये भी कैंसर को जन्म देता है। और पांचवी वजह है वायरस। कुछ ऐसे वायरस है जैसे कि हेपाटाइटिस बी और हेपाटाइटिस सी, ये सब वायरस के कारण लीवर कैंसर होते हैं। लेकिन इन खतरनाक बीमारी से बचे कैसे, इसका इलाज कैसे लिया जाए? तो शुरुआती दौर में अगर आपका कैंसर किसी एक जगह पर होता है और ये स्प्रेड नहीं करता है तो सर्जरी करके उस जगह को बाद देकर भी इसका इलाज लिया जाता है। दूसरा इलाज है केमोथेरापी। दोस्तों, कैंसर का इलाज में केमोथेरापी बेहद ही पॉपुलर है। इसमें ड्रग्स का अप्लाई कर कर आपके शरीर में कैंसर का जाम को ख़त्म किया जाता है। ये इंजेक्शन, दवाई और सलाइन के माध्यम से आपके शरीर में दिया जाता है। इसका गहरा साइड इफेक्ट भी होता है, बाल झड़ने लगते हैं और दिन भर आपको उल्टी महसूस होती है और थकान महसूस होता है। तीसरा इलाज है रेडिएशन। रेडिएशन के माध्यम से आपके शरीर में जो पीड़ित कैंसर सेल है उसे नष्ट किया जाता है। चौथा इलाज है इम्यून थेरापी। इम्यून थेरापी के माध्यम से आपके शरीर का इम्यूनिटी सिस्टम यानी इम्यूनिटी पावर को ताकतवर किया जाता है ताकि कैंसर के जाम से लड़ सके और उसे हरा सके। और पांचवा इलाज है हार्मोन थेरापी। अगर आपको breast cancer हुआ है या तो prostate cancer हुआ है, इस दोनों कैंसर का ट्रीटमेंट के तौर पर हार्मोन थेरापी अप्लाई किया जाता है, क्योंकि इसमें हार्मोन का प्रभाव ज़्यादा होने के कारण ये बेहद असरदार भी होता है। आपके शरीर में कैंसर का जाम है या नहीं है, इसके लिए एक टेस्ट होता है जिसे हम लोग बायोप्सी टेस्ट कहते हैं। अगर आपका टेस्ट रिजल्ट पॉजिटिव है तो आप समय नष्ट बिल्कुल ना करें, क्योंकि कैंसर के केस में समय बेहद ही मायने रखता है। अगर ये स्टेज फोर तक चला जाए तो फोर्थ स्टेज में बेहद घातक होता है और जान बचाना बेहद मुश्किल होता है। इसीलिए आप MUMBAI चले आए। MUMBAI में कैंसर का सबसे बढ़िया हॉस्पिटल है जिसे TATA MEMORIAL HOSPITAL कहते हैं। ये ट्रस्टी है और टाटा द्वारा संचालित होते हैं। इसमें अमीर गरीब हर एक का अच्छे से ट्रीटमेंट होता है। वहाँ रिसर्च होते हैं और एडवांस टेक्निक से कैंसर का इलाज किया जाता है।
और पैसा भी आपका कम लगता है। अगर आप गरीब हो तो आपका शायद पैसा ना लगे। इसीलिए आप देर ना करके आप MUMBAI चले आए और इस हॉस्पिटल में दाखिला ले। उम्मीद है दोस्तों वीडियो आपको इन्फॉर्मेटिव लगा। अगर ऐसे दूसरी बीमारी के बारे में आपको जानकारी लेनी है और कहाँ सबसे अच्छा ट्रीटमेंट होता है, अगर आप कमेंट करके बताएंगे तो मैं ऐसे वीडियो बनाता रहूँगा। इसके लिए आप चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर ले। आज के लिए यहीं तक, धन्यवाद।